तो है गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? तो एपिसोड टू की शुरुआत होती है एंड हमें पीटर को दिखाया जाता है, जो कि अपने सालों का सपना पूरा कर रहा था लोवेलिया के साथ। एंड जैसे ही पीटर लोवेलिया के क्लोज आने वाला था, एकदम से वहां पे लोवेलिया के फादर आ जाते हैं, जो कि बहुत ज्यादा गुस्से में थे। एंड यहाँ पे जो पीटर है उसकी एकदम फट जाती है। एंड अचानक से हमें दिखाया जाता है कि जो पीटर है उसके सामने कोई और ही लड़की आ जाती है। एंड यहाँ पे वो लड़की भी डर के मारे चिल्लाने लग जाती है। तभी सीन कट होता है एंड हमें कमरे के बाहर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे एक बंदा एकदम नशे में था एंड चिल्लाने की आवाज सुन के वो कमरे के अंदर जाता है। एंड जैसे ही लाइट ऑन करता है उसको दिखता है कि जो पीटर है वो किसी और लड़की के साथ बेड में है। एंड ये देखने के बाद वो काफी ज्यादा शॉक होता है, क्योंकि जो पीटर है वो ऑलरेडी एंगेज्ड है, यहाँ तक कि वो अब चीटिंग भी कर रहा है ऊपर से गिल्ड मास्टर की बेटी पे। पीटर उसको कुछ समझा पाता उसके पहले वो बंदा वहां से चले जाता है, ये कहते हुए कि मैं इस बात को अपनी ग्रेव तक ले जाऊंगा। एंड यहाँ पे जो पीटर है वो रिग्रेट करने लग जाता है। पर लेकिन दूसरी तरफ वो लड़की एकदम से पीटर को लात मारने लग जाती है एंड उसको छोड़ने के लिए बोलती है उससे। एंड फिर वो एकदम से अपना इंट्रोडक्शन देने लग जाती है कि वो है एल्फ क्वीन। उस लड़की का इंट्रोडक्शन सुनने के बाद जो पीटर है वो काफी ज्यादा घबरा जाता है एंड उसके दिमाग में सबसे पहले ऑर्क सिस्टर के बारे में ख्याल आता है। एंड मनी मन में वो प्रे करने लग जाता है कि प्लीज ऐसा कुछ मत होना। पर लेकिन जो एल्फ है वो यही बताती है कि वो वहां पे एक स्ट्रॉन्ग बच्चे के लिए आई है। एंड ये सुनने के बाद जो पीटर है उसकी हालत खराब हो जाती है, उसको समझ नहीं आता कि अब उसको क्या बोलना चाहिए। पर लेकिन जो वीगन है वो खुद ही बोलने लग जाती है कि तुम पक्का यही सोच रहे होगे कि आखिर जो नोबल एल्फ्स हैं वो आखिर तुम्हारे जैसे एक ह्यूमन के जीन्स लेने क्यों आई है, तो फिर मैं तुम्हें बताती हूँ। ग्रैंड टूर्नामेंट में हार जाने की वजह से जो एल्फ्स हैं उनको काफी ज्यादा बेइज्जती सहनी पड़ी एंड उसके ऊपर से जो आसपास के किंगडम्स है वो भी उनकी तरफ काफी ज्यादा नीचे तरह से देखने लगे। इस वजह से उनको कुछ भी करके अपनी जो रेपुटेशन है वो पहले की तरह करनी पड़ेगी, वरना ऐसा भी हो सकता है कि कोई दूसरा रेस उन पर हमला कर दे। इस वजह से उनका जो काउंसिल है उन्होंने ये डिसीजन लिया है जिससे कि एक स्ट्रॉन्ग बच्चा पैदा हो सके। जैसा कि तुम जानते होगे जो एल्फ्स है वो फिजिकली काफी ज्यादा वीक है, इस वजह से हमें तुम्हारे जेनेटिक्स चाहिए। एंड यहाँ पे दूसरी तरफ जो पीटर है वो चुपचाप बैठ के सुने जा रहा था। एंड यहाँ पे जो एल्फ है यानी कि वीगन वो अपने आप को ऑफर करती है पीटर को, पर लेकिन जो पीटर है उसको काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है कि भाई ये लोग सभी मेरे पीछे क्यों पड़े हैं ऐसे हाथ धो के। फिर वो वीगन को बताता है कि मुझे काफी ज्यादा खुशी हो रही है कि जो खूबसूरत लड़कियां हैं वो मेरे को अप्रोच कर रही है, पर लेकिन माफ करना मैं ऐसा कुछ नहीं कर सकता तुम्हारे साथ। एंड ये सुनने के बाद जो वीगन है वो काफी ज्यादा गुस्से में आ जाती है। फिर वो उसको बोलने लग जाती है कि कैसे वो एक नोबल अफसर को गंवा रहा है। एंड यहाँ पे वो उसको गालियां भी देने लग जाती है। बट दूसरी तरफ पीटर बताता है कि उसका जो छोटा हाथी है वो बड़ा ही नहीं हो रहा। एंड ये सुनने के बाद जो वीगन है उसका तो दिमाग और खराब हो जाता है। पर पीटर बताता है कि उसको किसी और लड़की से प्यार है, इस वजह से वो उसके साथ कुछ भी नहीं कर सकता। एंड ये सुनने के बाद जो वीगन है वो एकदम से रोने लग जाती है क्योंकि अब उसके किंगडम का क्या होगा। बट लेकिन वो रोना बंद करती है एंड उसके बाद कोई स्पेल कास्ट करने लग जाती है। वीगन बताती है कि ये एक फॉरबिडन स्पेल है एंड उसके बाद वो पीटर पे वो स्पेल डाल देती है, कल रात तक तुम मेरे साथ करने के लिए रिक्वेस्ट करोगे और मेरे सामने गिड़गिड़ाओगे। एंड ये सुनने के बाद पीटर मना करने लग जाता है, पर लेकिन वीगन बताती है कि ऐसा जरूर होने वाला है। एंड उसके बाद वो वहां से चले जाती है। एंड दूसरी तरफ जो पीटर है वो देख के हैरान हो जाता है, सोचता है कि अभी उसने क्या किया। तभी सीन शिफ्ट होता है एंड हमें लोवेलिया को दिखाया जाता है जो कि कुछ गार्ड्स के साथ होती है। एंड वो लोग एक क्रिएचर को मारने के लिए आए थे, पर लेकिन उनको उसका कोई निशान नहीं मिल रहा था। एंड यहाँ तक कि रात भी होने वाली थी। पर लेकिन तभी लोवेलिया काफी ज्यादा शॉक हो जाती है क्योंकि वो जहाँ पे खड़ी थी वहां पे एक काफी ज्यादा बड़ा पैर का निशान था। एंड तभी उसके पीछे वो मॉन्स्टर भी आ जाता है।
एंड यहाँ पे वो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाते हैं। दूसरी तरफ हमें पीटर को दिखाया जाता है जिसके पास एक लड़की आके उसको बताती है कि जो लोवेलिया और उसका ग्रुप है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल में पड़ चुका है, क्योंकि जो वर्म गॉब्लिन है उसने उनके ग्रुप पे अटैक कर दिया है। एंड यहाँ पे वो सभी लोग काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में आ चुके हैं। एंड ये सुनने के बाद पीटर काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है एंड फुल स्पीड में वहाँ से निकलता है लोवेलिया को बचाने के लिए। एंड वो यही प्रे कर रहा था कि जो लोवेलिया है वो बच जाए। एंड जो ओर्क सिस्टर है वो भी उसको देख लेती है एंड उनको समझ नहीं आता कि आखिर हुआ क्या। एंड दूसरी तरफ जो पीटर है वो कुछ और लोगों के साथ भी निकलता है। दूसरी तरफ हमें लोवेलिया और उसके ग्रुप को दिखाया जाता है जहाँ पे बस दो लोग बाकी थे। वो बंदा लोवेलिया को बोलता है कि प्लीज यहाँ से निकल जाओ, मैं उसका ध्यान भटकाता हूँ। पर लेकिन जो लोवेलिया है वो उसको मना कर देती है क्योंकि वो खुद भी एक नाइट है एंड वो ऐसे पीछे नहीं भाग सकती, उसको लोगों की प्रोटेक्शन करनी है एंड वो अपने साथियों को पीछे नहीं छोड़ सकती। वो उस मॉन्स्टर पे हमला करती है बट लेकिन एक ही बार में उसका जो स्वॉर्ड है वही टूट जाता है। एंड यहाँ पे जो वो मॉन्स्टर है वो एकदम से लोवेलिया को पकड़ लेता है अपने टेंटिकल्स की मदद से। एंड उसके बाद वो क्या करने की कोशिश कर रहा था आप खुद ही समझ जाओ। एंड दूसरी तरफ जो लोवेलिया है उसको वो उल्टा भी लटका देता है। मन ही मन में जो लोवेलिया है वो पीटर को याद करे जा रही थी एंड वो प्रे कर रही थी कि प्लीज पीटर मेरे को बचा लो। बट लेकिन तभी वहां पे एकदम से उसके टेंटिकल्स को काटते हुए हमें दिखाया जाता है कि जो पीटर है वो वहां पे पहुंच चुका है। पीटर काफी ज्यादा गुस्से में होता है, वो लोवेलिया को एक पेड़ के नीचे लिटा देता है। दूसरी तरफ सभी लोग ये देखने के बाद काफी ज्यादा खुश होते हैं कि फाइनली जो पीटर है वो पहुंच चुका है। एंड उनको पता होता है कि जो पीटर है वो एक ही झटके में उस मॉन्स्टर को इजीली हरा सकता है। एंड दूसरी तरफ जो पीटर है वो कुछ ज्यादा ही गुस्से में होता है एंड वो बोलता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई लोवेलिया पे हाथ डालने की। एंड उसके बाद वो सीधा जाके उस मॉन्स्टर के एक बार में हाथ काट देता है। एंड ये देख के सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। एंड उसके बाद अपने दूसरे ही हमले में जो पीटर है वो उस मॉन्स्टर को खत्म कर देता है। एंड ये देख के सभी लोग काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। एंड दूसरी तरफ हमें ओर्क सिस्टर को भी दिखाया जाता है जो कि दोनों वहां पे पहुंच चुके होते हैं एंड उन्होंने भी ये सब चीजें देख ली है। एंड पीटर की पावर देखने के बाद वो लोग और भी ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। एंड फिर वो बोलते हैं कि अब तो हम पीटर को बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। एंड दूसरी तरफ जो पीटर है वो लोवेलिया के साथ बात कर रहा होता है एंड वो भी काफी ज्यादा रोमांटिक वे में। एंड दोनों के दोनों काफी ज्यादा लवी डवी हो रहे होते हैं। यहाँ तक कि जो लोवेलिया है वो तो कुछ ज्यादा ही हो रही होती है। एंड दूसरी तरफ जितने भी लोग हैं वो सभी लोग पीटर की वाहवाही कर रहे होते हैं। पर लेकिन जो पीटर है उसको कुछ चीजें काफी ज्यादा अजीब लग रही होती है। एंड तभी वहां से सीन शिफ्ट होता है एंड हमें हॉट स्प्रिंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे पीटर काफी ज्यादा रिलैक्स कर रहा होता है। पर लेकिन उसको काफी ज्यादा दिक्कत हो रही होती है क्योंकि उसका जो छोटा हाथी है वो अब बड़ा ही नहीं हो रहा। उसको कुछ समझ नहीं आ रहा था क्योंकि कुछ समय पहले वो कितनी सारी लड़कियों से मिला पर लेकिन उसको रिएक्शन ही नहीं हुआ, जो कि काफी ज्यादा अजीब है। कहीं इसमें वीगन का कोई हाथ तो नहीं है। एंड जैसे वो ये बोलता है उसके सामने एकदम वीगन आ जाती है। एंड यहाँ पे जो वीगन है वो बोलने लग जाती है कि क्या हो गया पीटर, क्या तुम अपने डिसीजन पे रिग्रेट कर रहे हो। एंड ये सुनने के बाद जो पीटर है उसको समझ आ जाता है कि आखिर उसका जो स्पेल था वो क्या करता है। एंड वो कंफर्म करने के लिए उससे पूछता है कि क्या वो तुमने किया था। एंड ये सुन के वीगन बताती है कि हाँ तुमने सही गैस किया, ये एक फॉरबिडन स्पेल है एंड अगर इसको जल्दी ही तोड़ा नहीं गया तब तुम्हारा जो छोटा हाथी है वो बिल्कुल ही बड़ा नहीं हो पाएगा।
एंड हमेशा हमेशा के लिए वो मारा जाएगा। एंड ये सुनने के बाद जो पीटर है उसकी तो बिल्कुल फट जाती है। वो बोलने लग जाता है कि प्लीज़ ऐसा मत करो, इस स्पेल को जल्दी ही तोड़ दो। पर लेकिन जो वीगन है वो एकदम से नखरे करने लग जाती है एंड उसको याद दिलाने लग जाती है कि उसने उसको क्या कहा था कि कैसे वो उससे माफी मांगेगा और उसके बाद उससे भीख भी मांगेगा। एंड यहाँ पे जो पीटर है वो उससे रिक्वेस्ट भी करने लग जाता है, बट लेकिन जो वीगन है वो अभी भी नाटक करी थी, जो देख के पीटर को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है। पर लेकिन जो वीगन है वो उसको बोलने लग जाती है कि अगर तुम्हें इस स्पेल को तोड़ना है उसके लिए तुम्हें पता है ना तुम्हें क्या करना पड़ेगा। एंड ये सुनने के बाद जो पीटर है वो समझ जाता है कि उसको क्या करना है। एंड यहाँ पे वो एकदम ब्लैंक हो जाता है। एंड तभी वो बताता है कि वो लोवेलिया को पसंद करता है। एंड यहाँ पे तभी बगल से लोवेलिया की आवाज़ आती है जो कि दूसरे हॉट स्प्रिंग में थी। एंड यहाँ पे जो लोवेलिया है वो पीटर को शुक्रिया बोलती है, उसने उसकी जितनी भी मदद की है उन सभी चीज़ों के लिए। एंड यहाँ पे जो पीटर है वो भी उसको welcome करता है। पर दूसरी तरफ जो लोवेलिया है वो पीटर को ऑफर करती है कि उन दोनों को एक साथ नहाना चाहिए। एंड ये सुनने के बाद जो पीटर है उसकी तो मानो लॉटरी लग गई हो। यहाँ तक कि जो लोवेलिया है वो उसके साथ कुछ करने के लिए भी ऑफर करती है, जो सुनने के बाद पीटर बिल्कुल भी मतलब रेजिस्ट नहीं कर सकता। पर लेकिन उसका जो छोटा हाथी है वो अब बड़ा नहीं हो रहा, जिस कारण से वो कुछ भी आंसर नहीं दे पाता। एंड फिर वो लोवेलिया को काफी ज्यादा रोते हुए ये आंसर देता है कि ये सही टाइम नहीं है। एंड ये सुनने के बाद जो लोवेलिया है वो भी उसकी बात पे एग्री करती है एंड उससे बोलती है कि चलो हम लोग एक साथ प्रे करते हैं। एक तरफ पीटर काफी ज्यादा रिग्रेट और रो रहा था एंड दूसरी तरफ जो वीगन है वो पीटर से बोलती है कि चलो अब भीख मांगना स्टार्ट करो। एंड यहाँ पे जो पीटर है वो काफी ज्यादा रोते हुए उससे भीख मांगने लग जाता है। एंड दूसरी तरफ जो वीगन है वो इस सिचुएशन को देखते हुए काफी ज्यादा मजे उठा रही थी। एंड तभी वो पीटर को हाँ बोल देती है। बल्कि जो पीटर है वो मन ही मन ये सोचे जा रहा था कि इसको हम चीटिंग नहीं कह सकते, इसको चीटिंग नहीं कहा जा सकता, मेरे को इसकी बस जरूरत है, मेरे को ये करना ही पड़ेगा, इसी वजह से मैं ये कर रहा हूँ। तभी वहां से सीन शिफ्ट हो जाता है एंड हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे सुबह उठते ही जो वीगन है वो काफी ज्यादा शर्माते हुए पीटर की तारीफ करती है उसके मूव्स के लिए। एंड दूसरी तरफ जो पीटर है वो ब्लैंक तरीके से पड़ा होता है। एंड इसी तरीके से ये जो एपिसोड है वो खत्म हो जाता है। तो गाइस कमेंट्स में बताना कि आपको ये एपिसोड कैसा लगा। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो बस आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।